हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. और अगर आप कोई पेंटिंग सेल कर रहे हो और उसके लिए आपको एक authentic certificate की ज़रूरत होती है, ये मैंने एक वीडियो में बताया था पिछली वीडियो में, पर उसके अंदर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न था कि authentic certificate क्या होता है, क्यों होता है और कैसे दिया जाता है। ठीक है, इस बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। अगर कोई भी आपका art वर्क है ना, ज़रूरी नहीं है कि वो पेंटिंग ही हो, वो स्कल्पचर हो सकता है, कोई फॉर्म हो सकती है, ठीक है, कोई रिकॉर्डेड चीज़ हो सकती है, तो उसका एक license होता है वो, ठीक है, जो कि जो क्रिएटर है, क्रिएटर के द्वारा वो दिया जाता है, जो आपका बायर है उसको। उस license के अंदर क्या होगा, जैसे सपोज हम किसी पेंटिंग को ही ले लेते हैं, अगर आप कोई पेंटिंग सेल करते हो किसी बायर को, आपने कोई आपका क्लाइंट है उसने आपसे पेंटिंग बाई करी, तो आप उसको एक जो है license बना के दोगे, जिसको बोलते हैं authentic certificate. यानी कि certificate होता है, उसके अंदर क्या होता है, सारी पेंटिंग्स की डिटेल होंगी, उसके डायमेंशंस होंगे, ठीक है, पूरा उसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ में आप लिखोगे और साथ साथ में उसके अंदर कुछ कंडीशंस भी डालोगे, टर्म एंड कंडीशन। अगर आप उसको पूरे राइट्स उसको दे रहे हो अपने, जैसे पेंटिंग के पूरे राइट्स, लाइक जैसे कि आप इस पेंटिंग को यूज़ कर सकते हो नॉन प्रॉफिट चीज़ों के लिए, बट अगर आप पूरे राइट्स दे रहे हो तो वो चाहे उसको आगे भी सेल कर सकता है उसको, पेंटिंग को। वो एक license, एक certificate होना बहुत ज़रूरी है और जो अच्छे आर्टिस्ट हैं वो इस बारे में जानते होंगे। और मैं भी आपको ये एडवाइस दूंगा कि आपको भी अपने जो भी आप art पीस अपना बना रहे हैं या सेल कर रहे हैं, तो उसके साथ में आप authentic certificate दीजिएगा। उसके अंदर टर्म एंड कंडीशंस होती हैं कि कितना आप इस art को यूज़ कर सकते हो। जैसे अगर आप सोशल मीडिया पे यूज़ कर सकते हो, सोशल मीडिया पे आप यूज़ कर सकते हो, या आप उसको फिजिकली कहीं पर यूज़ कर सकते हो। आप ऐसे जो है ना राइट्स उसको दोगे अपने जो आपका बायर है उसको। अगर वो पूरे राइट्स खरीदता है, पूरे कॉपी राइट्स उसके खरीदता है कि उसके मैं प्रिंट बनाकर भी सेल आउट करूँगा या मैं इसको आगे भी सेल कर सकता हूँ, उसके अंदर पूरा आपका लिखा हुआ होना चाहिए कि ये पेंटिंग मैंने इतनी इतनी तारीख को और ये दी है, इस तारीख में ये बनी है, ये मीडियम है, ये डायमेंशन है, ये इस पेंटिंग का पूरा जो है ब्रीफ में आप समझाओगे और साथ में आपके उसके अंदर जो है हस्ताक्षर भी होंगे, समझ गए, सिग्नेचर भी ज़रूर होंगे उसके अंदर, ठीक है। आप एक तरह से एक एग्रीमेंट हो गया आपस में, ठीक है। वो certificate आप बना के दे रहे हो, वो license हो जाता है, उसको बोलते हैं authentic certificate. समझ में आए मेरी बात को? तो इस तरीके से आपको बनाना होगा एक certificate, तो इसको बोलते हैं authentic certificate. अगर आप अपना काम सेल कर रहे हो तो भाई मैं ये एडवाइस दूंगा कि आपको देना चाहिए अपने बायर को, ठीक है, जिससे उसके पास में license होगा। कल को आप क्लेम ना कर दो कि भाई मेरी पेंटिंग थी, चुर गई थी, चुरा ली थी और उस बायर ने खरीदी, <laughs> यानी कि इसके पास मिली है वो, तो वो भी चाहिए। कुछ बायर जो होते हैं स्मार्ट, उन्हें समझ, वो यानी कि काफ़ी टाइम से हैं इस फील्ड के अंदर, तो वो तो समझ जाते हैं कि भाई वो मांगते भी हैं आपसे, डिमांड भी करेंगे कि भाई authentic certificate प्रोवाइड करिए अगर हम आपका ये वाला काम यूज़ करो। इसमें आपकी भी सेफ्टी है, उनकी भी सेफ्टी है, विन विन सिचुएशन है दोनों की। इसलिए क्योंकि वो भी प्रोटेक्ट रहेंगे, आप भी, वो भी है कि आपका कोई मिसयूज़ नहीं कर सकते उस art वर्क का, है ना, इन फ्यूचर आपके पास में वो, यानी कि पूरे ओवरऑल आप उनको राइट देना चाहते हो कि भाई आप इसको यूज़ करो, प्रिंट निकालना है प्रिंट निकालो, सेल करो, आगे सेल करो, कुछ भी करो, कि आप उसको कमर्शलाइज भी यूज़ कर सकते हैं मेरे art को, वो उसके अंदर आप टर्म एंड कंडीशंस बना के लिख कर फिर देते हो। तो ये होता है authentic certificate. I think आपको ये डाउट जो होगा वो क्लियर हो गया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.